अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम Social Entrepreneurship की डेफिनेशन पर बात कर रहे हैं कि कैसे पिछली सदी के आखिरी हिस्से में जब से Social Entrepreneurship का कॉन्सेप्ट सामने आया, मुख्तलिफ़ किस्म की डेफिनेशंस जो हैं वो होती रहीं। हमने उनमें से जो मोस्ट कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन थी डीज़ की, उसके हवाले से बात की, उस पर जो तनकीद हुई उसके बारे में बात की। लेकिन ज़ाहिर है इस कोर्स के पर्पस के लिए हमें एक डेफिनेशन चाहिए जो किसी हद तक यूनिवर्सल हो, उस पर तनकीद कम हो और हम उसे लेकर आगे चल सकें। इसके लिए मैंने अबू सफ़ान की डेफिनेशन चुनी है, आपके क्लास नोट्स में शामिल है। अबू सफ़ान के मुताबिक social entrepreneur is a mission driven individual who uses a set of entrepreneurial behaviors to deliver a social value to the less privileged, all through an entrepreneurially oriented entity that is financially independent, self-sufficient और सस्टेनेबल. अगर आप इस डेफिनेशन का गौर से जायज़ा लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि अबू सफ़ान ने दरअसल डीज़ की डेफिनेशन के जो कुछ हिस्से थे वो बरकरार रखे और उसकी डेफिनेशन पर जो तनकीद हुई थी वो पॉइंट्स अपनी डेफिनेशन में शामिल कर दिए। इस तरह अबू सफ़ान की डेफिनेशन में Social Entrepreneurship के चार कैरेक्टरिस्टिक्स हमारे सामने आते हैं। नंबर वन, वही जो डीज़ ने कहा था, सोशल एंटरप्रेन्योर्स का एक मिशन होता है और वो मिशन जो है वो सोशल प्रॉब्लम्स को हल करना और सोशल वैल्यू क्रिएट करना। नंबर टू, सोशल एंटरप्रेन्योर्स जो हैं वो अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश में रहते हैं, ऐसे मौक़े की तलाश में रहते हैं जिनके ज़रिए से वो अपने मिशन को अचीव कर सकें, प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकें। ये पॉइंट भी डीज़ की डेफिनेशन से उसने बरकरार रखा। अगला पॉइंट जो उसने लिया, उसमें जो डीज़ पर तनकीद हुई वो उसने वो चीज़ें उसमें इनकॉर्पोरेट कर दी जब उसने कहा कि वो एंटरप्रेन्योरियली एक्ट करता है, जिसका मतलब है कि वो बिजनेस एंटरप्रेन्योरशिप के रूल्स इस्तेमाल करता है, लेकिन अपने जहन में रखता है कि उसका पर्पस सोशल है। ज़रूरी नहीं है कि उसका प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा हो, वो जो रिस्क ले रहा है उसमें उसे जो लोग इन्वॉल्व हैं जिनके प्रॉब्लम्स वो हल करने की कोशिश कर रहा है उन लोगों का भी ख्याल रखना होता है कि उन्हें किसी तरह का कोई नुकसान ना पहुंचे। तो एंटरप्रेन्योरली एक्ट करना, but not like a business entrepreneur act करना। और लास्ट बट नॉट लीस्ट, वो एक फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस में काम करता है। वो अर्नड इनकम का जो कॉन्सेप्ट है उसको लेके चलता है कि जो उसके पास अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसको इतना इनोवेटिवली यूज़ करना है कि वो अपने मिशन को अचीव कर सके। सोशल एंटरप्रेन्योर इंतज़ार नहीं करता कि गवर्नमेंट आएगी उसको ग्रांट देगी क्योंकि वो एक बड़े अजीम मिशन पे काम कर रहा है। सोशल एंटरप्रेन्योर जो है वो डोनेशन इकट्ठे नहीं करता। Of course some social entrepreneurship organisations जो हैं वो डोनेशन लेती हैं, लेकिन वो उस पर इन्हिसार नहीं करती अपनी एक्टिविटीज़ के लिए, अपने मिशन को अचीव करने के लिए। वो अपनी एक्टिविटीज़ को इस तरह इनोवेट करते हैं तो उनमें से उन्हें इतने पैसे, इतनी इनकम हासिल हो जाए जिसको वो अपने मिशन के ऊपर स्पेंड कर सकें। तो ये वो डेफिनेशन है जो हम इस कोर्स में थ्रू आउट लेकर चलेंगे, जो आप बता सकेंगे कि जब कोई आपसे पूछे कि Social Entrepreneurship से क्या मुराद है तो आप चार पॉइंट्स ये जो अबू सेफान की डेफिनेशन के हैं वो दे सकें। Thank you.